नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम हेमंत ने की सर्वदलीय बैठक, आज फैसला का ऐलान। मुख्यमंत्री hemant Soren ने राज्य में कोरोना संक्रमण के तेजी से बढ़ते मामले को लेकर सर्वदलीय बैठक की। बता दें, वर्चुअल माध्यम से आयोजित इस अहम बैठक में मुख्यमंत्री ने विभिन्न राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ कोविड नाइन्टीन पर प्रभावी नियंत्रण के लिए विस्तार से विचार विमर्श किया। इस दौरान कोरोना की रोकथाम और बचाव के सिलसिले में राजनीतिक दलों के द्वारा कई अहम सुझाव दिए गए। मुख्यमंत्री ने कहा कि सर्वदलीय बैठक में विचार विमर्श के दौरान जो अहम सुझाव आए हैं वे काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। इससे सरकार को कोरोना से निपटने को लेकर आगे और रणनीति तैयार करने में मदद मिलेगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर को रोकने और संक्रमित को इलाज के बेहतर सुविधा मिले, इस पर वे लगातार नजर बनाए हुए हैं। लॉकडाउन के मुद्दे पर विभिन्न राजनीतिक दलों ने अलग अलग राय दिए। जहां वाम दलों ने कहा कि लॉकडाउन लगाना समस्या का समाधान नहीं है, वहीं कुछ दलों ने साप्ताहिक लॉकडाउन तो कुछ ने पूर्ण लॉकडाउन लगाने का सुझाव दिया। hemant Soren ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मांगी आपात मदद। मुख्यमंत्री hemant Soren ने प्रधानमंत्री को पत्र लिखकर राज्य में तैनात सेना और अर्धसैनिक बलों में कार्यरत डॉक्टरों और पैरामेडिकल कर्मियों को आपात की इस घड़ी में इस्तेमाल करने की इजाज़त मांगी है। प्रधानमंत्री को लिखे पत्र में मुख्यमंत्री ने उल्लेख किया है कि राज्य में 18 मार्च तक 100 से भी कम मरीज थे, लेकिन एक महीने के अंदर ही मरीजों की संख्या 3000 से अधिक हो गई है। इसके पूर्व संक्रमण की लहर में नब्बे प्रतिशत मरीजों में कोई सिम्टम्स नहीं था और ऑक्सीजन एवं वेंटिलेटर की आवश्यकता वाले मरीज कम ही थे। झारखंड बोर्ड मैट्रिक और इंटर एग्जाम स्थगित, एक जून को होगा नई तारीख पर फैसला। झारखंड में कोरोना वायरस संक्रमण के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक व इंटरमीडिएट के तीनों संकाय, साइंस, कॉमर्स व आर्ट्स की परीक्षाओं को तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दिया है। जैक ने कहा है कि एक जून को समीक्षा बैठक होगी, जिसमें परीक्षा संबंधी अगली सूचना दी जाएगी। बता दें, मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा चार मई से शुरू होनी थी। होम आइसोलेशन में रहने वाले को मेडिकल किट देगी सरकार। राज्य सरकार होम आइसोलेशन में रहने वाले मरीजों को मेडिकल किट उपलब्ध कराएगी। शनिवार को कोरोना संक्रमण की रोकथाम और तैयारियों को लेकर हुई अहम बैठक में मुख्यमंत्री hemant Soren ने इस संदर्भ में विभागीय अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। बता दें, मेडिकल किट में आवश्यक दवाएं, ऑक्सीमीटर एवं मास्क के अलावा अन्य उपयोगी सामान होंगे। बिना मास्क रेल यात्रियों से वसूला जाएगा पाँच सौ रुपया। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों और एक राज्य से दूसरे राज्य सफर कर रहे लोगों को जागरूकता बढ़ाने के लिए रेलवे ने कड़े कदम उठाए हैं। इसके तहत रेलवे स्टेशन परिसर में बिना मास्क के घूमने या यात्रा करने वाले यात्रियों के पकड़े जाने पर पाँच सौ रुपये जुर्माना वसूला जाएगा।
मधुपुर उपचुनाव में इकहत्तर पॉइंट छः प्रतिशत वोटिंग। कोविड नाइन्टीन के मद्देनजर जारी दिशा निर्देश के बीच मधुपुर उपचुनाव के लिए शनिवार को मतदान हुई। बता दें, वोटिंग प्रतिशत इकहत्तर पॉइंट छः रहा। चुनाव प्रक्रिया के साथ चुनाव आयोग की ओर से इसके लिए अलग से गाइडलाइन जारी की गई थी। मतदान शुरू होने के पहले सभी बूथ पर बूथ लेवल एजेंट के स्तर से मॉक पोल कराया गया। लगभग चार सौ सतासी मतदान केंद्र बनाए गए थे। सरकार को सकारात्मक सहयोग देंगे दीपक प्रकाश। मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता में शनिवार को हुई सर्वदलीय बैठक में उपस्थित भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश ने कहा कि कोरोना महामारी ने भयानक व विकृत रूप ले लिया है। इस लड़ाई में पार्टी सवा तीन करोड़ जनता को सर्वोपरि मानते हुए सत्ता एवं दलगत राजनीति से ऊपर उठकर राज्य सरकार के साथ खड़ा होकर रचनात्मक सहयोग के लिए मजबूती के साथ खड़ा है। उन्होंने राज्य सरकार को कई महत्वपूर्ण सलाह दिया। गाइडलाइन का पालन के लिए बाइक दस्ता का गठन। रांची में कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का अनुपालन सख्ती से कराने के लिए एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने बाइक सवार दस्ता का गठन किया है। प्रत्येक दस्ते में दस पुलिसकर्मी होंगे, जिनका नेतृत्व सब इंस्पेक्टर रैंक के पुलिस का अधिकारी करेंगे। बता दें, कोविड नाइन्टीन के लिए तय की गई गाइडलाइन का अनुपालन कराने के लिए प्रत्येक बाइक सवार दस्ते को रांची के अलग अलग इलाकों की ज़िम्मेदारी दी गई है। आर्थिक लॉकडाउन की जगह सोशल लॉकडाउन, रामेश्वर उरांव। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि आर्थिक लॉकडाउन की जगह सोशल लॉकडाउन के माध्यम से किस तरह से अनियंत्रित भीड़ को नियंत्रित किया जा सके। उरांव शनिवार को मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता में बुलाई गई सर्वदलीय बैठक को संबोधित कर रहे थे। बता दें, प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि मौजूदा हालात में कई संगठनों की लॉकडाउन की आशंका को लेकर चिंता की जा रही है, लेकिन पार्टी का मानना है कि आर्थिक लॉकडाउन की जगह सोशल लॉकडाउन के माध्यम से भीड़ को रेगुलेट किया जाए। झारखंड में अड़तीस सौ अड़तीस नए कोरोना संक्रमित मिले हैं, जो रांची से चौदह सौ दस, बोकारो से एक सौ छत्तीस, चतरा अड़तीस, देवघर एक सौ तीन, धनबाद एक सौ अस्सी, दुमका इक्यावन, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ इक्कीस, गढ़वा इक्यानवे, गिरिडीह चौवन, गोड्डा छप्पन, गुमला निन्यानवे, हजारीबाग एक सौ साठ, जामताड़ा इक्कीस, खूंटी एक सौ सत्ताईस, कोडरमा एक सौ तिरानवे, लातेहार छिहत्तर, लोहरदगा चौहत्तर, पाकुड़ सोलह, पलामू चौवन, रामगढ़ एक सौ इक्कीस, साहेबगंज पैंसठ, सिमडेगा तिहत्तर, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ उन्नीस मरीज मिले हैं। झारखंड में कोरोना से तीस मरीज की मौत हुई है, जो रांची से पाँच, बोकारो से चार, धनबाद से एक, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम से छः, गढ़वा से एक, गोड्डा से एक, खूंटी से दो, कोडरमा से एक, लातेहार एक, पलामू से एक, रामगढ़ से दो, साहेबगंज से दो, पश्चिमी सिंहभूम से दो मरीज की मौत हुई है। बता दें, झारखंड में कुल मौत की संख्या चौदह सौ छः है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पच्चीस हज़ार छः सौ उन्नीस है।
भारत में दो लाख साठ हज़ार पाँच सौ तैंतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख सतहत्तर हज़ार एक सौ सड़सठ है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सत्रह लाख तिरानवे हज़ार नौ सौ छिहत्तर है। भारत में एक लाख अड़तीस हज़ार एक सौ छप्पन मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में बारह सौ चौंतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में पंद्रह दिन का लॉकडाउन की मुख्यमंत्री से मांग। कोरोना के कोहराम से पूरे राज्य में दहशत का माहौल है। इसका असर अब सड़कों और बाजारों में दिखने लगा है। लोगों का हुजूम न के बराबर दिख रहा है। अस्पतालों के बाहर संक्रमित मरीजों के परिजनों की बेबसी साफ दिख रही है। सरकार की तरफ से किए जा रहे तमाम उपाय कम पड़ते जा रहे हैं। झारखंड में लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए डॉक्टरों ने झारखंड में पंद्रह दिन का लॉकडाउन लगाने की मांग की है। रांची में कोरोना की रोकथाम के लिए 500 अतिरिक्त बल की होगी तैनाती। राजधानी में कोरोना के बढ़ते संक्रमण ने पुलिस मुख्यालय की भी चिंता बढ़ा दी है। बता दें, रांची में कोरोना की गाइडलाइन का पालन कराने व मास्क चेकिंग के लिए ट्रैफिक पुलिस की सहायता के लिए पूर्व से तैनात पुलिस कर्मियों के अलावा 500 अतिरिक्त पुलिस बल लगाए गए हैं। अभियान के तहत पुलिस बल का काम सीनियर सिटीजन को दवा समेत अन्य जरूरत के सामानों को भी पहुंचाना होगा। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू संक्रमित, मेडिका में भर्ती। कोरोना अब राजभवन भी पहुँच गया है। बता दें, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू भी कोरोना संक्रमित हो गई हैं। शनिवार को जांच में उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई। उन्हें मेडिका अस्पताल में भर्ती किया गया। राजभवन सूत्रों के अनुसार राज्यपाल को फिलहाल कोई परेशानी नहीं है। एहतियात के रूप में उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। राजभवन के कुछ स्टाफ पहले से कोरोना संक्रमित निकले थे, जिसके बाद राज्यपाल ने भी जांच कराई थी। झारखंड में सबसे तेज फैल रहा कोरोना। झारखंड में कोरोना का संक्रमण अब छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बाद सबसे तेज रफ्तार से फैल रहा है। हम आपको बता दें, डराने के लिए नहीं बल्कि सतर्क करने के लिए बता रहे हैं। एक सप्ताह के आंकड़े के विश्लेषण से यह सामने आया है कि झारखंड में कोरोना के मामले जहां पिछले सप्ताह प्रतिदिन औसत एक फीसदी की दर से बढ़ रहे थे, वहीं अब मामले इससे दोगुनी दर अर्थात दो फीसदी की दर से बढ़ रहे हैं। लालू यादव को जमानत। चारा घोटाला मामले में सजा काट रहे लालू यादव को झारखंड हाई कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत ने उन्हें सशर्त जमानत की सुविधा प्रदान कर दी है। अदालत ने लालू प्रसाद को एक एक लाख रुपए की दो निजी मुचलके पर रिहा करने का आदेश दिया है। इसके अलावा उन्हें पाँच पाँच लाख रुपए जुर्माना की भी राशि जमा करनी होगी। धन्यवाद।